नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 और 25 जून मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आने वाले अगले दो दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में होने वाले हैं बहुत ही बड़ा चमत्कार। जी हाँ दोस्तों, अब एक साथ मिलेगी सात बड़ी बड़ी खुशखबरी और सात क्षेत्रों में लाभ के नए रास्ते। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि अगले दो दिनों का समय आप सभी के जीवन काल के लिए सबसे महत्वपूर्ण समय साबित होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आपकी कुंडली में एक साथ तीन देवताओं का आसीम आशीर्वाद अब पड़ चुका है, जिनके कारण दोस्तों दो दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की होने वाले हैं। एक प्रकार से कहें तो दोस्तों, अब आप सभी का वह समय आ चुका है जिनका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, अब मिठाई बांटना ही पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों खुशखबरी कुछ ऐसी है जिनके कारण मिठाइयाँ बांटने पर आप मजबूर हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आपको कई क्षेत्रों में लाभ के नए नए मौके मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि यह समय शनिदेव के आसीम आशीर्वाद से आप सभी के जीवन काल में बहुत ही अनोखे चमत्कार होने वाले हैं, जिनके कारण दोस्तों अब आपको सभी कार्यों के क्षेत्रों में बहुत ही अनोखे चमत्कार होने वाले हैं, जिनके कारण दोस्तों अब आपको सभी कार्यों के क्षेत्रों में लाभ के नए नए मौके मिलने वाले हैं। साथ ही महालक्ष्मी के आसीम आशीर्वाद से आपके जीवन काल में धन से जुड़ी जो भी समस्याएं हैं, धन से जुड़ी जिन क्षेत्रों में आपको काम अटका हुआ था दोस्तों, वे सभी कार्य अब आपके बनने वाले हैं और धन से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याएं अब आप सभी के जीवन काल में खत्म होने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि संकटों के निदान महाबली हनुमान जी अब आप सभी के जीवन काल में दस्तक दे चुके हैं और अब आप सभी के जीवन काल में सभी दैत्य और दुश्मनों से आपकी रक्षा भी कर रहे हैं, जिनके कारण दोस्तों यह दो दिनों का समय आप सभी के जीवन काल के लिए पूर्णतः ग्रहों की गोचर के साथ साथ इन देवी देवताओं के आशीर्वाद से बहुत ही बड़ी उपलब्धि लेकर आने वाला समय होगा। जी हाँ दोस्तों, और ये महत्वपूर्ण समय को आप भूल कर भी मिस मत कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, इन्हें आप ध्यान से शुरू से अंत तक देख लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि यह दो दिनों में आपको कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलने वाले हैं, साथ ही कौन सी विशेष बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए, किन क्षेत्रों को लेकर आपको सावधान रहना होगा, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे। भगवान शनिदेव, माँ लक्ष्मी और महाबली हनुमान जी के आसीम आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा, उससे पहले दोस्तों, जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव, जय माँ लक्ष्मी, जय हनुमान लिखेंगे, दोस्तों तीनों देवी देवताओं का आसीम आशीर्वाद आपको क्षण भर में प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सिलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक बहुत ही अच्छे परम ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी और यह ज्ञान, यह बातें आगे चलकर आपको बहुत ही कामयाबी साबित होंगे। जी हाँ दोस्तों, कि दोस्तों बड़े बोल न बोले, रामायण में रावण ने घोर तपस्या किया और ब्रह्मा जी को प्रसन्न कर लिया। ब्रह्मा जी रावण को वरदान देने के लिए प्रकट हुई और रावण ने वरदान मांगा, मुझे वर दीजिए कि किसी के हाथों मेरी मृत्यु ना हो। ये बात सुनकर ब्रह्मा जी बहुत ही चिंतित हो गई कि एक तो रावण दुष्ट है और ऊपर से ऐसा वरदान मांग रहा है। ब्रह्मा जी ने रावण को समझाया, जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु अवश्य होगी, यही विधान है। रावण अड़ गया और बोला, नियम मैं नहीं जानता, मुझे तो यही वरदान देना पड़ेगा। ब्रह्मा जी सोचने लगे कि अब क्या किया जाए। उन्होंने देवी सरस्वती से प्रार्थना की, कुछ तो मदद कीजिए, इसकी बुद्धि फेरिए। कुछ देर बाद ही रावण ने कहा कि ठीक है, मुझे वर दीजिए कि मनुष्य और बंदरों को छोड़कर मुझे कोई मार न सके। ब्रह्मा जी ने तुरंत तथास्तु कह दिया। रावण ने सोचा था कि मनुष्य और बंदर तो मेरा भोजन है, ये क्या मुझे मारेंगे। उसने कल्पना भी नहीं की थी कि कभी कोई इंसान बंदरों के साथ उसकी मौत का कारण बन जाएगा। इससे हमें यह सीख मिलती है कि जब भी कोई बड़ी सफलता मिले तो हमें अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए, बड़े बोल नहीं बोलना चाहिए। कभी-कभी अहंकार में ऐसी बड़ी बातें बोल दी जाती है जो मनुष्य हमारे लिए ही नुकसानदायी हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों जीवन काल में इन सभी बातों को ध्यान रखना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का यह परम ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो, इन्हें आप समझ पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले दो दिनों के अंदर इन तीन देवी देवताओं के आसीम आशीर्वाद से आप सभी के जीवन काल में कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं, कौन-कौन से बड़े सुधार होने वाले हैं, साथ ही कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है, कौन-कौन से विशेष बातों का यह दो दिनों में आपको रखनी चाहिए। दोस्तों इन सभी की बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। और वीडियो के अंत में एक उपाय भी बताए हैं जो कि मात्र एक बार कर लेने से दोस्तों आपके जीवन काल में जो भी संकट समस्याएं हैं या फिर धन से जुड़ी हो, कारोबार से जुड़ी हो, आपके बिजनेस व्यापार से जुड़ी हो, दोस्तों यह जड़ से समाप्त हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों बात करते हैं कि आपके आने वाले जीवन काल में आपका स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में आपके प्रत्येक क्षेत्र में माँ लक्ष्मी, शनिदेव और भगवान महाबली हनुमान जी आपके जीवन काल में कौन से सात बड़ी खुशखबरी देने वाले हैं, कौन से सात नए रास्ते अब आपको मिलने वाले हैं, बात करते हैं पूरे विस्तार से।
दोस्तों, आज गृहस्थी में कुछ बदलाव होगा। कोई भी काम करने से पहले उसकी पूरी योजना बनाना आपको गलती से बचाएगा। साथ ही पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा। घर में किसी धार्मिक आयोजन भी संभव है। दोस्तों, यह समय आर्थिक योजनाओं को भलीभूति करने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। यह समय धनदायक परिस्थितियां बन रही है। साथ ही अपनी किसी नकारात्मक बातों को छोड़ने का भी संकल्प करें। इससे आपके स्वभाव में भी परिवर्तन आएगा और परिवारजनों को भी खुशी मिलेगी। साथ ही किसी अनजान इंसान से मुलाकात आपके भाग्योदय संबंधित कोई द्वार खोल सकती है। किसी निकट संबंधी का विवाह तय हो जाने जैसी शुभ सूचना मिल सकती है, जिससे प्रबलता रहेगी। कोई पारिवारिक यात्रा संबंधी प्रोग्राम भी बनेगा। साथ ही साथ समारोह अथवा सम्मेलन में भी शामिल होने का निमंत्रण मिलेगा। अब अपने विचारों को बेहतरीन तरीके से प्रदर्शित भी करेंगे। इस समय गृह स्थिति में कुछ बदलाव आ रहा है। खुले दिल से इस बदलाव को स्वीकार करें, यह आपके लिए सकारात्मक रहेगा। दोस्तों, गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। मन मुताबिक तरीके से कार्य बनेंगे। दृढ़ निश्चय होकर अपने प्रत्येक कार्य में ध्यान दें। आर्थिक दृष्टि से भी आज का दिन आपके लिए बेहतरीन उपलब्धियां ला रहा है। रचनात्मक तथा मन मुताबिक गतिविधियों में भी बेहतरीन समय व्यतीत होगा। युवाओं तथा विद्यार्थियों को अपनी कोई दुविधा दूर होने से राहत मिलेगी। सिर्फ कोई भी निर्णय लेने से पहले उचित विचार विमर्श करने की आवश्यकता है। आप अपने कार्य को जितने परिश्रम और मनन से करेंगे, उतने ही अनुकूल परिणाम भी हासिल होगी। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। अपने कमियों को पहचाने और सुधार लाने का प्रयास करें। वायु दिनचर्या से राहत पाने के लिए अपने मित्रों तथा संबंधियों के लिए भी कुछ समय अवश्य निकालें और तो दूसरों के निर्णय पर अमल करने से पहले उचित सोच विचार जरूर कर लें। व्यवसाय में अभी कुछ न कुछ चुनौतियां रहेगी। किसी लापरवाही की वजह से कार्य क्षेत्र में काम बिगड़ सकता है, इस पर आप ध्यान रखें। साथ ही आय के साधनों में भी कुछ कमी रह सकती है, लेकिन धैर्य रखें, जल्द ही समय की चाल आपके अनुकूल होगी। रिश्तेदारों के साथ किसी बात को लेकर कुछ वाद विवाद की स्थिति बनेगी और इसका असर आपसी संबंधों पर भी पड़ेगा। यह समय व्यक्तिगत जीवन से जुड़े किसी भी कार्य में रुचि न लें। अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन और सलाह की अवहेलना न करें। यह समय बहुत ही मेहनत का है। किसी की सलाह आपके लिए नुकसानदायक रह सकती है। बेहतर होगा कि अपने व्यक्तिगत कार्यों को दूसरों से उम्मीद रखने की बजाय खुद ही निपटाने का प्रयास करें, परंतु ईगो और अति आत्मविश्वास जैसी कमियों पर काबू रखना भी जरूरी है। दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो घर में किसी खास व्यक्ति के आगमन से खुशी भरा माहौल रहेगा। प्रेम संबंधों को पारिवारिक स्वीकृति मिलने से विवाह संबंधी योजना भी बनेगी।
के स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो गले में इन्फेक्शन और बुखार जैसी स्थिति रह सकती है। अपना इम्यून सिस्टम मजबूत रखने के लिए आयुर्वेदिक चीज़ों का अधिक से अधिक इस्तेमाल करें। तो दोस्तों बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों यह उपाय करने से आपके घर में धन दौलत और माँ लक्ष्मी के हमेशा के लिए वास होंगे। दोस्तों जब भी घर से किसी भी काम से निकलें तो दोस्तों निकलने से पहले थोड़ा सा मीठा दही खाकर निकलें। अगर आपके काम में अवरोध आ रहे हैं तो दोस्तों शुक्रवार के दिन काली चींटियों को चीनी डालें। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी के मंदिर में जाकर शंख कोड़ी कमल मखाना बतासा अर्पित करें। साथ साथ दोस्तों अगर पति पत्नी में तनाव रहता है तो शुक्रवार के दिन अपने शयन कक्ष में प्रेमी पक्षी जोड़े की तस्वीर लगाएं। दोस्तों आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों भगवान कुबेर देव और माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय कुबेर देव जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।